हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Chatkara Chatpat पर। अभी विंटर सीज़न है और विंटर सीज़न में मार्केट में हरे ताज़े मटर बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलते हैं और ये बहुत सस्ते भी होते हैं। तो हरे ताज़े मटर की मेरे पास एक बहुत ही अच्छी रेसिपी है जिसका नाम है godla. Jharkhand और Bihar में इसे godla कहा जाता है और उत्तर प्रदेश में इसे Nimona के नाम से भी जाना जाता है। godla की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है हरे ताज़े मटर। यहाँ पर मैंने चार सौ ग्राम मटर लिया था, उसे छुड़ा करके यहाँ पर मटर के दाने जो निकले हैं वो मेरे पास है। मैंने इसे मिक्सी जार में डाल लिया है। अब मैं इसे पीस लूँगी। ये इसे बहुत महीन नहीं पीसना है, हल्का दरदरा ही रहेगा तो काफ़ी अच्छा बनता है godla. अब इसे बनाने के लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो है पिसा हुआ हरा मटर। यहाँ पर दो आलू को छीलकर कट कर लिया है मैंने, इस तरह से चौकोर टुकड़ों में कट किया है। दो प्याज रफली कट कर लिया है, एक टमाटर का पेस्ट बना लिया है, दो चम्मच लहसुन का पेस्ट है और एक चम्मच अदरक यानी जिंजर का पेस्ट है। यहाँ पर सूखे मसाले में तड़के के लिए तेज़पत्ता, ज़ीरा और मिर्च है। दो चम्मच यानी दो टीस्पून धनिया का पाउडर है, वन टीस्पून जीरा पाउडर है, वन टीस्पून रेड मिर्च पाउडर है, हल्दी है, उसे हम कलर के हिसाब से डालेंगे जितना ज़रूरत होगा। यहाँ नमक है, नमक भी हम स्वाद के अनुसार डालेंगे। और हाफ टीस्पून गरम मसाला लिया है मैंने। अब दो चुटकी भर यहाँ पर हींग लिया है तड़के में डालने के लिए और हाफ से भी कम टीस्पून लिया है मैंने ब्लैक पेपर पाउडर और एक बड़े चम्मच से देसी घी ली है। अब हम कढ़ाई में सरसों के तेल को डाल करके दो चम्मच बड़े सरसों के तेल को मैंने गर्म कर लिया था। अब यहाँ पर हम आलू को फ्राई करेंगे। आलू को फ्राई होने में दो से तीन मिनट का समय लग जाता है। आलू को हम गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे। यहाँ पर हल्का सा मैंने नमक डाल दिया है आलू में ताकि आलू में जो है वो नमक अंदर तक चला जाए और थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाला है। अब हम इसे दो से तीन मिनट तक तलेंगे। अप्रॉक्स दो से तीन मिनट में ये गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाता है। यहाँ गैस के फ्लेम को हाई रखा है मैंने, आप बीच बीच में इसे हल्का मीडियम भी कर सकते हैं। अब दो से तीन मिनट हो चुका है और ये आलू हमारा फ्राई हो चुका है। ये देखिए गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है ये आलू। अब हम इसके तेल को अच्छी तरह से निकाल करके इसे निकाल लेंगे। अब बचे हुए तेल में हम डालेंगे दो सूखी मिर्च, तेज़पत्ता और ज़ीरा।
जब ये अच्छी तरह से तड़क जाए तब हम इसमें हींग डाल देंगे। ये प्रोसेस जो है आप godla बनने के बाद भी बघार लगाने समय कर सकते हैं। अब हम यहाँ डालेंगे प्याज। प्याज को यहाँ पर गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भुनना है। प्याज में हम नमक डाल देंगे और ध्यान रखेंगे कि हमारा godla कितना है उसके हिसाब से ही नमक डालेंगे। यहाँ मैंने पूरे godle की रेसिपी में डेढ़ चम्मच नमक यूज़ किया है। और अब हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। ये भी डेढ़ से दो मिनट में गोल्डन ब्राउन हो जाता है। ये हमारा प्याज जिस कलर का हमें चाहिए हो गया है उस कलर का। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच लहसुन पेस्ट और एक चम्मच अदरक का पेस्ट। अब इसे डाल करके फिर से हम एक से डेढ़ मिनट इसे फ्राई करेंगे ताकि लहसुन और अदरक जो है वो भी अच्छी तरह से भुन जाए, उसमें कच्चापन का स्वाद ना आए। इसे चलाते हुए डेढ़ डेढ़ से दो मिनट नहीं लगता है, कम ही समय में ये भुनाकर तैयार हो जाता है। इस तरह से हम चलाते हुए इसे भुनेंगे। अब हम जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा प्याज, लहसुन और अदरक, तब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। सूखे मसाले में डालेंगे हम दो टीस्पून धनिया का पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर है, वो अकॉर्डिंग टू कलर होगा, जो सब्जी में जितना हल्दी का कलर होना चाहिए उतना ही डालना है। और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने रेड चिली पाउडर लिया है। अब सभी मसाले को अच्छी तरह से मिलाकर अब हम डालेंगे इसमें टमाटर का पेस्ट। टमाटर मैंने एक लिया था, अगर आप देसी टमाटर ना लें, हाइब्रिड वाला टमाटर लें तो आप डेढ़ या दो टमाटर भी डाल सकते हैं। अब इसे हम अच्छी तरह से मिला देंगे और मसाले को भूनने के क्रम में हम थोड़ा थोड़ा पानी भी मिलाएंगे। पानी डालने से मसाला जो है वो अच्छी तरह से भुनता है और तेल रिलीज़ करने लगता है। ये देखिए मसाले का जो कलर है वो कितना अच्छा आया है। और मसाले को भुनने में हम गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम टू हाई फ्लेम रखेंगे। और यहाँ पर अब दो पिंच भर मैंने डाला है ब्लैक पेपर पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद होता है तो डालें, वरना ना भी डालें। अब मसाला को भूनते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुका है और मसाला भुना हुआ सा दिख रहा है। अब इसमें बारी है कच्चे मटर को जो हमने पीस कर रखा हुआ था उसे डालने की। और यहाँ मसाला जो है वो तेल भी रिलीज़ कर चुका है, तो अब हम मटर डाल देंगे।
मटर को डालने के बाद अब जो कटोरी में थोड़ा बहुत बचा हुआ है उसमें हम पानी मिला करके भी इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से कम से कम आठ से दस मिनट तक मसाले के साथ भुनेंगे। ये जो godla है वो तभी टेस्टी लगेगा जब आप इसको कम से कम आठ से दस मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर भुनेंगे। जितना ज़्यादा इसे अच्छी तरह से आप भुनेंगे उतना ही ज़्यादा इसका जो टेस्ट है वो निखर कर आएगा। तो इसीलिए हमें इसे कम से कम दस मिनट तो भुनना ही है। godla को टेस्टी बनाने का सबसे सीक्रेट तरीका यही है कि इसे ही बहुत ही अच्छी तरीके से भुनें, क्योंकि ये जब अच्छी तरीके से भुना जाता है तब ही इसका टेस्ट अच्छा लगता है। तो इसे हम लगातार चलाते हुए दस मिनट तक भुनेंगे और पूरे गोदले को बनाने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट का समय लग जाता है। और अगर आपके गोदले की मात्रा ज़्यादा होगी तो थोड़ा ज़्यादा समय भी लगता है, लेकिन आप इसे थोड़ा समय लगाकर अगर बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनता है। और भुनते हुए इसका जो कलर है वो भी चेंज हो जाता है। शुरू में जब हम डालते हैं तो वो ग्रीनिश टाइप का कलर रहता है और बाद में ये ब्राउनिश कलर में, ये देखिए अच्छी तरह से ब्राउनिश कलर का लगभग हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसे फिर हम थोड़ी देर एक आध मिनट चलाएंगे, जिससे जो तेल है वो अच्छी तरह से रिलीज़ हो। और इसके बाद अब हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। और मैं आपको बोलूँगी कि आप इसमें हींग ज़रूर डालें, क्योंकि हींग डालने से जो है ये godla जो है वो अच्छी तरह से डाइजेस्ट भी होता है और हींग डालने से इसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। तो अगर आप शुरू में हींग डालना भूल भी जाएं तो लास्ट में तड़के में हींग ज़रूर डालें। ये godla हमारा पूरी तरह से भुन चुका है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। ये देखिए कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी में ये नज़र आने लगेगा। और अब हम इसमें मिलाएंगे फ्राई किया हुआ आलू। अब हम इसमें डालेंगे हम अपना जितना ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से पानी। इसे दो से तीन मिनट तक उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। ये तैयार हो चुका है हमारा godla. अब हम आलू भी चेक करेंगे। आलू तो वैसे तलने के वक्त ही पक चुका होता है, लेकिन फिर भी हम इसे चेक कर लेंगे कि आलू हमारा पक चुका है या नहीं। पूरे गोदले में मैंने लगभग डेढ़ ग्लास पानी डाला है। ये अब मुझे इससे ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए। और ग्रेवी आप ना तो ज़्यादा पतला रखें और ना ही बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा रखें। बीच में मतलब ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा, ऐसी ग्रेवी रखें तो खाने में इसका टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा लगता है।
अब हम एक डेढ़ मिनट इसे ढक करके भी पकाएंगे लो फ्लेम पर, ताकि जो भी हमारा Godla पकना बचा हुआ है वो पककर बिल्कुल रेडी हो जाए। तो एक डेढ़ मिनट के लिए हम इसे ढक के पकाएंगे। एक डेढ़ मिनट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला और इसे मिला करके ढक देंगे ताकि गरम मसाले का जो महक है वो उड़े ना। और अब हम इसमें लगाएंगे घी को कड़का करके उसकी उसका बघार लगाएंगे। ये तैयार है हमारा Godla. अब हम इसमें गार्निशिंग के लिए हरा धनिया पत्ता डाल देंगे। तो कैसी लगी आपको मेरे Godla की रेसिपी? ये देखिए कितनी अच्छी बनी है। और ये ठंडा होने के बाद थोड़ा सा इसमें गाढ़ापन और आएगा। तो अगर आपको मेरी recipes पसंद आ रही हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लग रही है मेरी रेसिपी। और इसे घर में आप ज़रूर ट्राई करें। सर्दियों के मौसम के लिए ये बहुत ही अच्छा रेसिपी है। और इसमें आप हींग ज़रूर डालें, क्योंकि हींग जब डालेंगे तो ये डाइजेस्ट होने में दिक्कत नहीं होगा और सेहत के लिए तो ये फ़ायदेमंद हैं ही। तो मिलते हैं एक अगले नए वीडियो के साथ। Take care, bye bye.